अपने आसपास के लोगों में जो सबसे अच्छा गुण आपने देखा है, उन्हें उनके उस गुण से पहचाने, लोगों को सबसे बुरे गुण से पहचानने के बजाए, उनके सबसे अच्छे गुण से पहचानने से, आप उनके सर्वश्रेष्ट पहलूँ को उजागर कर आप जिस चीज पर ध्यान देंगे, वो स्वाभाविक रूप से बढ़ेगी कम से कम आप के लिए, आप जिस भी इंसान से मिलते हैं, उसमें कुछ अच्छाईयां और कुछ बुराईयां होती हैं। अगर आप बुराईयों पर ध्यान देंगे, तो आपका मन बुराईयों में फस जाएगा। और उनके अंदर भी उस अच्छे पहलू के बढ़ने की पूरी संभावना है। ये है कि उन बातों को लेकर आपका मन कभी खराब नहीं होगा। दूसरी बात ये है कि पूरी संभावना है कि वो भी एक दिन बदल जाएगे। मैंने भारत और अमेरिका दोनों जगाओं पर जीलों में कारेक्रम आयोजित किये हैं। मैं कुछ ऐसे अपराधियों या दोश्यों से मिला हूँ जिन्होंने अपने जीवन में भयानक काम किये हैं। पर उन में से कई लोगों ने योग के सरल अभ्यास अपना कर खुद को बदल लिया है। सबसे बड़ी बात ये है कि जब वो मेरे साथ थे तब वो बिलकुल अधबुत लोग थे। यही आप भी कर सकते हैं। अपने अंगुली माल के रिशी बनने के बारे में सुना है। आपने वालमेगी के एक महान रिशी बन जाने के बारे में सुना है। ऐसे कई किस्से हैं जिन में से कुछ ही मर्शूर हुए। ऐसे दूसरे कई लोग हैं, जिन्होंने अपनी बुराईयों को अच्छाईयों में बदल दिया है, केवल इसलिए कि किसी ने उनकी अच्छाईयों पर ध्यान दिया था। तो क्रिपया, आप जिस किसी से भी मिले, जो कुछ भी आप उनमें सबसे अच्छा देखते हैं, आपको कोई कलपना करने की जरूरत नहीं है। ये एक संभावना है, आए इसे एक सच्छाई बनाते हैं।